हेलो my dear student, कैसे हो? सब ठीक ठाक? हम लोग प्रीवियस optics वीडियो में, optics लेक्चर में हम लोग बात कर चुके थे लाइट के uh, बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ के बारे में, कैसा कैसा प्रॉपर्टी रखता है। तो जो बच्चे यूट्यूब पर नए होंगे वो मेरा फर्स्ट वीडियो लेक्चर देख लेंगे, ठीक है। आज optics का लेक्चर नंबर टू हम लेकर आए हैं, जिसमें हम लोग प्लेन मिरर के बारे में स्टडी करेंगे कि प्लेन मिरर पर लाइट का बिहेवियर कैसा होता है और वो कितने तरह का जो कंडीशन है वो अपने आप में रखता है, ठीक है। तो चलते हैं, हम लोग पढ़ेंगे प्लेन मिरर के बारे में। प्लेन मिरर को बताने से पहले बच्चे आप लोग रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़े होंगे, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। तो हम आपको बता देते हैं कि रिफ्लेक्शन एक्चुअली में होता क्या है। देखिए, कोई भी सरफेस है, हम मिरर की यहाँ बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। I am not talking about the mirror, मैं मिरर के बारे में कुछ अभी बात नहीं कर रहा हूँ। मान लिया जाए कि ये कोई सरफेस है, ये सरफेस कुछ भी हो सकता है, ठीक है। ये कोई सरफेस है, तो <clears throat> इस सरफेस पर कोई लाइट आ रही है और लाइट एक तरह का क्या था, एनर्जी था। हम सारा चीज़ इसके बारे में प्रीवियस वीडियो में बता चुके हैं कि लाइट किस टाइप का एनर्जी होता है और हम किस टाइप की एनर्जी के माध्यम से देख पाते हैं, ठीक है। वो सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सीरीज कैसे कैसे सारा कुछ हम डिटेल दे चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये कोई सरफेस है, ये सरफेस कुछ भी हो सकता है। तो हम मान लेते हैं कि लाइट अपनी एनर्जी को लेकर आ रही है। अब कोई भी चीज़ की एनर्जी अपने आप में हम यहाँ पर ले लेते हैं हंड्रेड परसेंट, कि इस सरफेस पर जो लाइट एनर्जी लेकर आ रही है वो कितना परसेंट लेके आ रही है, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अब इस हंड्रेड परसेंट का कितना पार्ट सरफेस में जाएगा या सरफेस से बाहर जाएगा या सरफेस से रिफ्लेक्ट करेगा, यानी कि उसी डायरेक्शन में चला जाएगा, डिपेंड करता है ये सरफेस के नेचर पर कि ये लाइट की एनर्जी उस सरफेस के नेचर के हिसाब से किस तरह से जाती है। तो लाइट की जो एनर्जी है बच्चे हंड्रेड परसेंट वो डिस्ट्रीब्यूट होगा सरफेस के नेचर के हिसाब से, और ये तीन फॉर्मेट पर डिस्ट्रीब्यूट होता है जिसका नाम है रैट। रैट इसका शॉर्ट फॉर्म है, बट are से क्या है, ए से क्या है और टी से क्या है। आर का मतलब यहाँ से होता है रिफ्लेक्शन, क्या होता है, रिफ्लेक्शन। ए फोर क्या होता है, एब्जॉर्प्शन, और टी फोर होता है ट्रांसमिशन।
तो बच्चे रिफ्लेक्शन दैट मीन्स परावर्तन, एब्जॉर्प्शन अवशोषण और ट्रांसमिशन उत्सर्जन, यानी कि लाइट अपनी एनर्जी को इन्हीं तीन पार्ट में सरफेस के नेचर के हिसाब से अलग-अलग जो है बांट देती है। तो कहाँ रिफ्लेक्शन होगा? वैसे सरफेस जहाँ से मैक्सिमम पार्ट ऑफ लाइट उसी डायरेक्शन में अगर लौट जाती है, मैक्सिमम पार्ट ऑफ एनर्जी अगर लाइट का उसी डायरेक्शन में अगर चली जाती है किसी सरफेस पर पड़ने के बाद, तो हम कहेंगे कि वो क्या हो रहा है, रिफ्लेक्शन हो रहा है। यानी अभी तक आप जो रिफ्लेक्शन जानते थे कि सरफेस मिरर, अ, मिरर एक तरह का सरफेस होता था जिसमें लाइट आती थी लौट जाती थी। तो आज हम लोग पढ़ रहे हैं रिफ्लेक्शन का मतलब क्या है। रिफ्लेक्शन का मतलब एक तरह का लाइट की ऐसी एनर्जी की बात कर रहे हैं जिसमें उसका मैक्सिमम पार्ट ऑफ एनर्जी उसी डायरेक्शन में लौट जाए। अब बात आती है एब्जॉर्प्शन। जब लाइट की रेज या लाइट की एनर्जी जो है वो सरफेस पर पड़ने के बाद उसकी मैक्सिमम एनर्जी उसी में रह जाती है। जैसे ब्लैक बॉडी नाम सुने होंगे, उस ब्लैक बॉडी पर लाइट को फोकस किया जाए, लाइट को दिया जाए, तो मैक्सिमम पार्ट ऑफ एनर्जी उसी के अंदर क्या रहती है, स्टोर हो जाती है। ठीक है, आप सुने भी होंगे कि गर्मी के दिनों में काला कपड़ा नहीं पहनना चाहिए। रीजन कि काला जो कपड़ा होता है वो प्रकाश का ज़्यादा अवशोषक होता है, मतलब वो लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है तो हीट ज़्यादा बनाएगा। तो इसलिए बच्चे जहाँ पर लाइट की मैक्सिमम पार्ट ऑफ एनर्जी उसी के अंदर बॉडी में स्टोर रहता है तो उसको हम लोग बोलते हैं एब्जॉर्प्शन। लेकिन लाइट किसी ऐसे पार्ट पे पड़ती है जहाँ से उसकी मैक्सिमम पार्ट ऑफ एनर्जी उस सरफेस को क्रॉस करके निकल जाती है, तो उसे हम लोग बोलते हैं ट्रांसमिशन। इसका जिक्र हम लोग करेंगे रिफ्रैक्शन में, जैसे वाटर है, ग्लास है, या ऐसा बहुत सारे ट्रांसपेरेंट मटेरियल आपको देखने को मिलेंगे जिससे लाइट पार कर जाती है। ठीक है, तो वहाँ हम लोग इसका जिक्र करेंगे कि, अ, किस तरह से वो क्या-क्या सिचुएशन रखता है जब लाइट दूसरे मीडियम में जाती है। ठीक है, तो वहाँ ये भी देखेंगे कि दूसरे मीडियम में जाता है लेकिन कुछ पार्ट उसका रिफ्लेक्ट भी करता है, लेकिन हम लोग मेजर पार्ट को यहाँ स्टडी करते हैं। लाइट अपना मेजर फिनोमेना जिस पॉइंट पर शो करता है उसी पार्ट को हम स्टडी करते हैं। तो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं रिफ्लेक्शन, तो इसका मेजर पार्ट है कि लाइट की मैक्सिमम पार्ट ऑफ एनर्जी जिस सरफेस से वापस लौट जाए उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्शन। ठीक है, तो हम यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिख दे रहे हैं आपको इसके बारे में।
सबसे फर्स्ट लिख रहे हैं कि light distributes on energy in three terms at the surface. First, reflection, second, absorption और थर्ड है ट्रांसमिशन। इन तीनों के बारे में बच्चे आप लोग को हम अभी बता दिए क्या होता है, ठीक है। इसको याद रखने के लिए आपको राइट शॉर्टकट याद रख लेना है, ठीक है। तो इसको नोट कर लेंगे। आगे अब हम लोग बात करेंगे किस पर, रिफ्लेक्शन पर। और रिफ्लेक्शन का मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि हम बात कर रहे हैं that pa-, that maximum part of energy of light by which, uh, energy of light, uh, goes to same medium, ठीक है। तो आगे हम लोग बात कर रहे हैं रिफ्लेक्शन का। चलिए बच्चे, तो आगे हम लोग बात करते हैं reflection through the plane mirror. Reflection क्या होता है हम लोग देख चुके हैं। अब यहाँ हम लोग प्लेन मिरर की बात करेंगे। तो बच्चे हम थोड़ा इसको फास्ट लेके चलेंगे, क्यों? क्योंकि आप टेंथ क्लास में इसका बेसिक प्रॉपर्टीज पढ़ चुके होंगे। तो यहाँ पर अगर हम प्लेन मिरर की बात करें तो प्लेन मिरर क्या होता है नहीं होता है आप लोग जान चुके हैं। लेकिन मिरर को अगर हम कहें कि डिफाइन करिए, मिरर होता क्या है, कैसे बनाया जाता है, तो <clears throat> मिरर के बारे में कहें तो the part of glass material, यानी कि यह एक ग्लास मटेरियल, कांच का बना एक पार्ट होता है, हुज, जिसका वन फेस इज कोटेड, जिसका वन फेस क्या होता है, कोटेड रहता है, लेप किया हुआ रहता है विथ सिल्वर ब्रोमाइड, जिसका एक पार्ट जो है सिल्वर ब्रोमाइड से लेप किया हुआ रहता है। सिल्वर ब्रोमाइड, सिल्वर क्लोराइड, इस तरह का मटेरियल से उसका वन फेस क्या होता है कि पेंट किया हुआ रहता है। अब हम लोग मिरर की बात कर रहे हैं तो मिरर का डिफिनेशन हम यहाँ दे रहे हैं कि ग्लास का एक ऐसा मटेरियल जिसका एक फेस क्या हो, सिल्वर से पेंट किया हुआ हो और वहाँ से रिफ्लेक्शन की घटना हो रही होगी, यानी कि लाइट की एनर्जी वापस उसी मीडियम में मैक्सिमम जा रही होगी। तो अब यहाँ प्लेन मिरर की जो हम बात कर रहे हैं तो मिरर है बट उसका प्लेन आगे नाम पड़ गया। क्यों? क्योंकि उसका जो सरफेस है जिस पर लाइट आएगी उस सरफेस को देखा जाता है कि जिस सरफेस पर लाइट आ रहा है वो है कैसा। तो बिल्कुल देख रहे होंगे प्लेन का मतलब ही एकदम प्लेन होना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए इसका नाम पड़ गया प्लेन मिरर। लेकिन जब हम लोग पढ़ते हैं कॉन्केव या कॉन्वेक्स मिरर तो वो स्फेरिकल वाले टर्म में आता है, कर्व वाले मिरर के रूप में आ जाता है। तो वहाँ पर इसलिए हम लोग वहाँ पर नाम बदल देते हैं। तो इसलिए अब पता चल गया होगा कि मिरर के आगे प्लेन लगने का मतलब है कि उसका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, मतलब कि लाइट जहाँ से रिफ्लेक्ट करेगा और जहाँ पर आ रहा होगा, ठीक है, उसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस कैसा होगा, बिल्कुल ही प्लेन होगा एंड स्मूथ होगा। तो हम लोग डिफिनेशन दे सकते हैं, ठीक है, कि that mirror whose reflecting surface is plane and smooth is called plane mirror. ठीक है बच्चे, आगे हम लोग इसके रिफ्लेक्शन देखेंगे क्या-क्या होता है। तो चलिए इसका डिफिनेशन आप लोग लिख लेंगे, ठीक है। That mirror whose reflecting surface is plane and smooth is called plane mirror. चलिए हो गया। अब हम लोग इसका देखेंगे क्या होता है, इसमें कितना तरह का कंडीशन आता है, ठीक है। स्टॉप कर दो वीडियो। तो बच्चे यहाँ पर <clears throat> देखिए ये भी हमारा एक प्लेन मिरर है, ठीक है, और आप इसमें देख रहे हैं कि एक रे ऑफ लाइट देखिए पी पॉइंट से आ रही है, पी ओ। यहाँ पी ओ जो है वो इंसिडेंट रे कहलाएगा, यानी जो रे मिरर पर आती है उसको हम लोग इंसिडेंट रे कहते हैं। तो यानी I R का मतलब यहाँ है इंसिडेंट रे। यहाँ पर उस ओ पॉइंट पर आया लाइट और यहाँ से उसी डायरेक्शन में वापस लौट गया। मतलब ये उसी डायरेक्शन कहने का यहाँ पर सेंस क्या होता है कि लाइट जिस मीडियम से आया है उसी मीडियम में चला गया है, ठीक है। तो आया है इधर जिस मीडियम से उसी मीडियम में चला गया है। तो देखिए मिरर से टकराने के बाद लाइट उसी मीडियम में जब चली जाती है तो उसको हम लोग बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे, परावर्तित किरण। अब देखा जाए तो सरफेस पर हम लोग एक डॉट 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 ये जो लाइन लिए हैं जो बिल्कुल क्या है सरफेस पर परपेंडिकुलर है, और साथ ही साथ रे जहाँ से आया है और उसके बाद जहाँ से गया है उस कॉमन पॉइंट को देखिएगा वो है ओ। इस कॉमन पॉइंट को यहाँ पर हम लोग नाम देते हैं इंसिडेंट पॉइंट।
इंसिडेंट पॉइंट। अब देखिएगा कि इस कॉमन पॉइंट पर ये जो डॉट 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 लाइन दिया गया है, इसको हम लोग बोलते हैं नॉर्मल, इसको बोलते हैं नॉर्मल। नॉर्मल का मतलब हमेशा याद रखिएगा सरफेस पर 90 डिग्री। अब देखिएगा कि जो नॉर्मल से बनने वाला जो एंगल है किसका, इस रे का, वो क्या है, तो कुछ तो बन रहा है एंगल, दिख रहा है। तो नॉर्मल से जो आने वाली रे का जो एंगल बनता है उसको हम लोग आई बोलते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस। और जे, जो रे वापस यहाँ से लौट गया उसी डायरेक्शन में, उसका नॉर्मल से एक एंगल बना जिसको बोलते हैं आर, जिसमें अब यहाँ से कहता है कि ये कोण आई और कोण आर आपस में बराबर होते हैं। तो यहाँ पर बच्चे आई और आर आपस में क्या है, बराबर हैं, ठीक है। और इस केस में हम बोल, बोलते हैं कि ये रेगुलर रिफ्लेक्शन होगा, क्योंकि आप पढ़े होंगे रेगुलर और इरेगुलर। तो रेगुलर रिफ्लेक्शन को ये शो करता है, मतलब आने वाली रे नॉर्मल के साथ जितना एंगल बनाती है उतना ही जाने के बाद नॉर्मल के साथ जो एंगल का निर्माण होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं रेगुलर रिफ्लेक्शन। ऐसे तो रिफ्लेक्शन किसी चीज़ से हो सकता है, आपको दीवार से हो सकता है, ठीक है, आपको बोर्ड से हो सकता है, आपको मिरर से भी हो रहा है। यानी कि रिफ्लेक्शन सिर्फ लाइट के लिए नहीं, बहुत सारी चीज़ों में रिफ्लेक्शन हो सकते हैं, बट उसका रिफ्लेक्शन रेगुलर फॉर्म में अगर हो रहा है, that means I equal to R हो रहा है, ठीक है, तब हम लोग यहाँ पर कहते हैं कि उसका कुछ इमेज फॉर्मेशन होगा, और इमेज फॉर्मेशन ऐसा होगा जो हमको क्लियरली दिखेगा। लेकिन जहाँ इरेगुलर की बात करते हैं, that means, that means if angle I equal to not R, मतलब जहाँ पर I R के बराबर नहीं होता है उसको हम लोग बोलते हैं इरेगुलर रिफ्लेक्शन। तो जहाँ पर इरेगुलर होता है ना, जैसे कर्व वाला सरफेस आप लोग देखे होंगे, इस तरह का सरफेस है, तो इस वाले सरफेस पर लाइट जब पड़ती है तो इसका रिफ्लेक्शन रेगुलर फॉर्म में नहीं होता है, इसमें आई और आर सेम नहीं हो पाते हैं, जिसके वजह से हम लोग देखेंगे आगे कि इसका इमेज ब्लर्ड बनता है, धुंधला होता है, ठीक है, जो क्लियरली दिखाई नहीं पड़ता है। लेकिन जहाँ रेगुलर रिफ्लेक्शन होगा वहाँ पर क्लियर इमेज बनता है। और हम लोग को जो चैप्टर में स्टडी करना है वो स्टडी करना है रेगुलर रिफ्लेक्शन का ही। तो आप लोग इसका लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़े होंगे बच्चे, क्या होता है फर्स्ट लॉ, तो पढ़े होंगे इंसिडेंट रे Reflected ray and incident point पर डाला गया जो नॉर्मल होता है वो सब एक ही प्लेन में आते हैं, ये आप लोग पढ़े होंगे, पहला। दूसरा कि ये I equal to are होता है, ठीक है। तो ये बेसिक पॉइंट था मिरर के बारे में, यानी प्लेन मिरर के बारे में जो भी आपको बताएँ, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा, छोटा-छोटा डिफरेंस इसमें है जो आप टेंथ क्लास में किए होंगे, ठीक है। चलिए बच्चे आगे हम लोग बात कर रहे हैं deviation through the plane mirror. बच्चे ये कोई प्लेन मिरर है, हम लोग डिविएशन की बात कर रहे हैं। डिविएशन का मतलब लाइट जिस ट्रैक से जा रही है उस ट्रैक से अपना पाथ चेंज कर दे, अपना डायरेक्शन बदल दे, तो वहाँ पर क्या आएगा, डिविएशन आएगा। तो यहाँ से देखिए ये प्लेन मिरर है और किसी रे ऑफ लाइट को हम इस पर फॉल कर रहे हैं। अब देखिए तो अभी हम लोग क्या देख रहे थे कि इस पॉइंट पर आने के बाद, ठीक है, यानी कि जब इंसिडेंट रे आ रही थी तो आने के बाद इसको जाना चाहिए इधर, बट क्या इधर जाएगा? नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि ये पार्ट तो सिल्वर है, कोटेड है, तो कोटेड है तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इसलिए अब इस लाइट को मजबूरन जाना होगा इस डायरेक्शन में, ठीक है। अभी हम लोग देखे हैं कि यहाँ से रेगुलर रिफ्लेक्शन करेगा लाइट। अब देखिए ये है रिफ्लेक्टेड रे। अच्छा, किसी बच्चे को समझ में ये आ रहा होगा क्या कि सिल्वर पेंट, अ, कोटेड क्यों करते हैं। सिल्वर पेंटेड करने का मतलब ये होता है बच्चे कि लाइट की मैक्सिमम पार्ट ऑफ एनर्जी उसी डायरेक्शन में लौट जाती है। अभी हम रिफ्लेक्शन का बात किए थे कि अब जहाँ पर maximum part of energy surface पर पड़ने के बाद उसी डायरेक्शन में लौट जाए, तो इसीलिए हम बोल रहे हैं सिल्वर पेंटेड करने का मतलब यही होता है कि मैक्सिमम पार्ट ऑफ एनर्जी को वो क्या करती है, उसी डायरेक्शन में ले जाती है। साथ ही साथ प्लेन मिरर हम लोग देखेंगे कि एक थिक और थिन दोनों में डिफरेंस है। थिक यानी मोटा प्लेन मिरर और थिन यानी पतला। तो अभी जो हम लोग बात कर रहे हैं वो थिन प्लेन मिरर है, कंडीशन याद रखिएगा। अब आगे यहाँ पर देखिए, आया और गया, लाइट आया और गया, जाना चाहिए था इसको ऐसे, जो डॉट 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 दिखा रहे हैं, बट चला गया है ऐसे। अब देखिए तो अभी हम नॉर्मल भी दिखाए थे दोनों रे के बीच में, इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में था ये नॉर्मल। अब देखिए हम लोग ये भी देखें कि ये एंगल आई था, ये आर था। अब देखते हैं कि रेगुलर के फॉर्म में आई जो होता है वो आर के बराबर है, तो इसको हम मान लेते हैं थीटा के बराबर, कोई दिक्कत तो होना नहीं चाहिए। अब यहाँ पर ये जो लाइट ऐसे जा रही थी लेकिन चला गया इधर, तो उसका जो डिविएशन होगा वो डिविएशन यहाँ से यहाँ तक हो गया।
ये इसका डिविएशन है जिसको हम लोग डेल्टा बोलते हैं। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा इसी डेल्टा का वैल्यू। डेल्टा कैसे फाइंड करेंगे, तो इस लाइन को आप एक मान लीजिए, एक प्लेन मान लीजिए इसको, और उस पर देखिए कि कितना एंगल बन रहा है। एक लाइन मान लीजिए इसको, इस पर देखिए कितना एंगल बन रहा है। तो इसको देखिएगा, इस पर एंगल बन रहा है आपको आई बन रहा है, आर बन रहा है और डेल्टा बन रहा है। और हम जानते हैं एक लाइन पर सभी एंगल का जो सम होता है वो 180 डिग्री के इक्वल होता है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं I plus R plus del equal to what, 180। हमको क्या निकालना है, डेल। और यहाँ आई और आर के जगह पर हम क्या मान चुके हैं, थीटा। देखिए तो theta plus theta two theta हो जाएगा, और इस टू थीटा को पूरे हम बराबर के उस साइड में ले जाएंगे तो माइनस टू थीटा हो जाएगा बच्चे। तो डेल इजकल टू मेरा फॉर्मूला हो गया 180 माइनस टू थीटा। किसी बुक में देखिएगा इसको रेडियन के फॉर्म में दे देगा, रेडियन के फॉर्म में देगा पाई माइनस क्या हो जाएगा, टू थीटा। तो जैसा आपको एंगल देगा, अगर डिग्री में दिया है तो डिग्री वाला वैल्यू पुट कर दीजिएगा, रेडियन में अगर आपको दे दिया है I R का वैल्यू तो आप यहाँ पर रेडियन वाला यूज करके बनाइएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका डिविएशन निकल जाएगा। अब चलते हैं, कुछ लैंग्वेज प्रॉब्लम इसमें देता है। क्या लैंग्वेज प्रॉब्लम देगा बच्चे, तो कह देगा when light normally incidents, normally incident, then del equal to what, यानी कि जब लाइट नॉर्मली इंसिडेंस कर रहा है, that means इसका फिगर ऐसा देखिए, ये प्लेन मिरर है और लाइट ऐसे आ रहा है, नॉर्मली इंसिडेंट यानी नॉर्मल से होते हुए आ रहा है। जरा सोचिए इस रे को आप नॉर्मल में ले आकर सटा दीजिए तो एंगल धीरे धीरे घटते घटते क्या हो जाएगा, जीरो होगा, यानी कि आपका आई का वैल्यू जीरो होगा, तो आर भी आपका क्या हो जाएगा, जीरो होगा। देखिए कि लाइट नॉर्मल से आएगा तो नॉर्मल से ही रिट्रेस हो जाएगा, ये रिट्रेसेस होता है। लैंग्वेज में कभी-कभी देखे, देखिएगा लिखा हुआ रहेगा कि when light normally incident then reflected ray is retraces on path, वो अपने पाथ से उसी से रिट्रेस हो जाता है, चला जाता है। That means I zero और आर जीरो है। इस केस में अगर हम बोलें डिविएशन कितना हुआ, तो इस फॉर्मूले पर जाइए देखिए तो आई ओ आर का वैल्यू जीरो है, that means theta आपका जीरो है, तो बचेगा क्या 180।
यानी कि डेल 180 डिग्री। यानी कि आपसे दो क्वेश्चन इसमें पूछा जा सकता है कि लाइट नॉर्मली इंसिडेंट कर रहा होगा तो आई आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो जीरो, और अगर डिविएशन पूछा तो कितना हो जाएगा, 180। अगर इसका देखिए चाहे, देखना चाहिएगा फिगर, तो देखिए तो आने के बाद किधर से गया है, तो ऐसे गया है, और आ रहा था इस रास्ते को पकड़ के, डॉट डॉट ऐसे नीचे डालिए। अब देखिए तो इसको जाना चाहिए ऐसे, बट चला गया है ऐसे, तो इन दोनों के बीच का एंगल देखिए ये डिविएशन का 180 हुआ ना। तो फार्मूला से देख लिए हम लोग। अब यहाँ पर देखिए एक घटना होती है जिसका हम लोग नाम देते हैं grazing incidence. Second grazing incidence, ये ग्रेजिंग इंसिडेंस क्या होती है, फर्स्ट तो हम दिखा दिए यहाँ पर इस तरह का केस नॉर्मली इंसिडेंस का। अब नॉर्मली इंसिडेंस के बाद आपका है ग्रेजिंग इंसिडेंस। ग्रेज वर्ड का नाम सुने होंगे, जैसे आप इंग्लिश ट्रांसलेशन बनाते होंगे, आपको टीचर्स दे दिए चलो बच्चे गाय घास चरती है, इसका ट्रांसलेशन बनाओ, तो आप लोग बनाए होंगे, क्या बनाए होंगे, द काउ ग्रेजेज ग्रास। तो वहाँ ग्रेज का मतलब होता है जब, आ, गाय वगैरह जब घास चरती है, यानी कि वहाँ से, आ, फील्ड में जो उसका घास वगैरह होता है उसको धीरे-धीरे खाते हुए निकलते जाती है। तो उसी तरह से यहाँ समझ लीजिए कि ये जो प्लेन मिरर है, लाइट इसके सरफेस से इस तरह से जा रहा है, इसी को बोलते हैं ग्रेजिंग इंसिडेंट। अब जरा सोचिए कि सरफेस से इस तरह से जा रहा है, तो यहाँ पर आई और आर का वैल्यू कितना डिग्री होगा, तो जाहिर सी बात है आई हम उसको बोलते हैं जो सरफेस, अ, जो नॉर्मल से जितना एंगल बनाता होगा। तो नॉर्मल प्लेन मिरर पर हमारा तो सीधा सीधा होता है, तो कहीं भी डाल दीजिए नॉर्मल। तो देखिए कि आने वाली रे का उसके साथ कितना डिग्री कोण बना, 90, और जाने वाला का भी 90। इस तरह से आई और आर दोनों का वैल्यू कितना हो जाएगा, 90। और फार्मूला इस्तेमाल कीजिएगा डेल बराबर 180 माइनस टू थीटा, इसमें रखिएगा थीटा का वैल्यू 90, तो 92 जा कितना हो जाएगा बच्चे, 180, और 180 में से 180 सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो कितना हो जाएगा, 0। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर कोई डिविएशन नहीं आया, यानी कि ग्रेजिंग इंसिडेंस वैसी फिनोमेना होती है जिसमें लाइट का कोई डिविएशन नहीं होता है। तो आपको दो केस यहाँ बताएं, ठीक है। तो एक सिंगल प्लेन मिरर से हमारा जो डिविएशन का फॉर्मूला है वो दिखा दिए आपको, 180 माइनस टू आई टू आर या टू थीटा जो बोलिए, और दो केस दिखा दिए यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट एंगल पर आपको पूछा जाएगा तो आप बता दीजिएगा 30 डिग्री पर कितना आएगा डिविएशन, 50 पर कितना आएगा, कुछ भी ऐसा पूछा जाएगा, फार्मूला यूज कीजिए और निकाल दीजिए, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे, अ, deviation through the two plane mirror. अगर दो प्लेन मिरर को किसी एंगल पर रख देंगे, लाइट आएगी तो एक मिरर पर पड़ेगा, उसके बाद फिर दूसरे मिरर पर जाएगा, तो यहाँ पर मल्टीपल रिफ्लेक्शन हो जाएंगे, रिफ्लेक्शन हो जाएगा मल्टीपल, तो मल्टीपल रिफ्लेक्शन के थ्रू मल्टीपल डिविएशन। तो इस तरह से कैसे निकालेंगे उसी को आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलिए बच्चे, तो आगे हम लोग क्या बात करने वाले हैं, आगे हम लोग बात करने वाले हैं deviation through the two plane mirror, deviation by the two plane mirror. दो प्लेन मिरर से डिविएशन कैसा होगा, यानी कि when two mirror, when two mirror are inclined at any angle, यानी दो मिरर आपको हैं, देखिए यहाँ पर ओ ए, यहाँ बी, जरा गौर कीजिएगा, इस ए ओ बी को जरा देखिए, जिसमें आपको दिखाई दे रहा है ना ओ ए, एक आपका प्लेन मिरर क्या है, ओ ए है, दूसरा प्लेन मिरर क्या है आपका, ओ बी है। तो यहाँ पर दो प्लेन मिरर हैं जिनके बीच कुछ एंगल है क्या, थीटा। अब जरा गौर कीजिए कि दो प्लेन मिरर के बीच कुछ एंगल है थीटा, और इसमें लाइट कहेगा कि आ रहा है किसी एंगल से, ये इंसिडेंट रे है, और आपसे कह दिया जाए कि ये लाइट रेज इस मिरर पर आ रहा है तीस डिग्री पर, तीस डिग्री पर, ठीक है। और यहाँ से पूछेगा तो बताइए इसका नेट डिविएशन कितना होगा, और यहाँ थीटा आपको दिया हुआ रहेगा, यहाँ पर थीटा दे दिएगा साठ डिग्री। ऐसा क्वेश्चन है, तीस डिग्री से लाइट आ रहा है और यहाँ साठ डिग्री पर दो मिरर हैं, तो कहेगा कि बताइए कि नेट डिविएशन कितना होगा, ठीक है। कहेगा find net deviation through the plane mirror, plane mirror से कितना नेट डिविएशन होगा। यहाँ पर पहले आपको हम बारीकी से, अ, देखेंगे कि क्या हो रहा है इसमें, जरा गौर कीजिएगा। तीस डिग्री से लाइट आया तो जाएगा भी कितना डिग्री से, तीस से ही, बताए हैं आई बराबर आर, तो तीस से आया है तो तीस से ही जाएगा।
ठीक है, बाय प्रोसेस पहले समझा रहे हैं, फिर डायरेक्ट भी इसका मेथड है। तो तीस डिग्री से आया, तीस डिग्री से गया। अब यहाँ पर कितना एंगल बना, तो गौर कीजिएगा, नॉर्मल जो होता है सरफेस पर कितना डिग्री, नब्बे, नब्बे में तीस ले लिया, बचा कितना, साठ। अब साठ यहाँ है, साठ यहाँ है, तो ये कितना बचा, ये भी साठ। इसका मतलब कि ये जो लाइट रेज गई है वो लाइट रेज अब इस वाले मिरर के साथ, ठीक है, कितना डिग्री का कोण बना रही होगी। तो देखिए यहाँ पर पहले नॉर्मल बनाएंगे, नॉर्मल बनेगा, नॉर्मल बना तो साठ यहाँ ले लिया है सरफेस के साथ, तो इसके साथ कितना लेगा, तीस लेगा ना, क्योंकि नॉर्मल पूरा नब्बे, तो साठ ले लिया तो बचा कितना, तीस। इसका मतलब कि सेकंड मिरर पर जब लाइट पहुंचा है तो उसका एंगल बन रहा है कितना, तीस डिग्री। इसका मतलब यहाँ से रिफ्लेक्ट होगा कितना से, तीस से ही। अब देखिए जो सिंगल सिंगल बताए हैं ना डिविएशन का फार्मूला एक सौ अस्सी माइनस टू थीटा, वही लगाइए। तो एक यहाँ से डेल वन निकालिए इस वाले ओ बी प्लेन मिरर पर, तो निकालिएगा एक सौ अस्सी माइनस दो गुने तीस, that is equal to एक सौ बीस डिग्री। और यहाँ से निकालिएगा इस पॉइंट पर डेल टू, तो यहाँ भी तीस डिग्री के लिए एक सौ बीस आएगा। तो डेल नेट अगर निकालिएगा तो एक सौ बीस प्लस एक सौ बीस हो जाएगा दो सौ चालीस डिग्री। अब यहाँ पर देखिए ये प्रोसेस से है, ठीक है, लेकिन अगर डायरेक्ट इसका देखा जाए तो एक फार्मूला होता है बच्चे, और वो फार्मूला होता है आपका दो प्लेन मिरर किसी भी एंगल पर हो, वो एंगल अगर हम यहाँ बोल देते हैं थीटा, तो डेल बराबर फार्मूला होता है तीन सौ साठ माइनस टू थीटा। ये फार्मूला याद रखिएगा, ठीक है, तीन सौ साठ माइनस टू थीटा फार्मूला देख लीजिए, तीन सौ साठ लगाइए माइनस टू गुने थीटा कितना था यहाँ, कितना दिए थे, साठ दिए थे, साठ रखिए, साठ दूनी एक सौ बीस, तो तीन सौ साठ में से एक सौ बीस घटाइएगा दो सौ चालीस। तो ये डायरेक्ट मेथड है। लेकिन बच्चे इसका भी एक कंडीशन है कि ये कहाँ तक फॉलो करेगा। बच्चे ये फॉलो तभी तक फार्मूला कर सकता है जब लाइट यहाँ से आ रही हो और आने के बाद दूसरे मिरर पर पहुँचेगा तो उसका रिफ्लेक्शन वहाँ से मतलब कि ऐसा हो रहा होगा कि फिर उसके बाद वो मिरर पर नहीं पहुँचे, मतलब यहाँ से होने के बाद फिर अब मिरर पर नहीं आना चाहिए, नहीं तो उसका रिफ्लेक्शन जो हो जाएगा वो दो से अधिक बार हो जाएगा। तो दो से अधिक बार हो जाएगा तब ये फार्मूला लाई नहीं करेगा। यानी कि कहने का सेंस ये है कि तीन सौ साठ माइनस टू थीटा जो फार्मूला बनाया गया है वो सिर्फ कितने रिफ्लेक्शन पर होगा, दो रिफ्लेक्शन से होगा। यानी एक इस मिरर पर आने के बाद दूसरे मिरर पर लाइट पहुंचा तो रिफ्लेक्शन क्या गो हुआ, दो बार हुआ।
एक पहला यहाँ और दूसरा यहाँ, ठीक है। तो याद रखिएगा deviation by the two plane mirror when two mirrors are inclined at any angle theta will be 360 minus two theta. यानी जब दो मिरर किसी भी एंगल पर इंक्लाइंड होते हैं तो उसका जो नेट डिविएशन है वो 360 माइनस टू थीटा किस केस में होगा, तो ये टू रिफ्लेक्शन पर होगा। टू रिफ्लेक्शन, दो रिफ्लेक्शन होगा तभी ये फॉर्मूला लगा सकते हैं, अन्यथा आप नहीं लगा सकते हैं। तो इस पर आधारित बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, आप बना सकते हैं बुक से, ठीक है। तो देखिएगा कि यहाँ पर जो एंगल है ना क्वेश्चन में जो दिया रहेगा मिरर के बीच का एंगल, उसी पर फोकस करना है। लाइट कितना डिग्री से आ रहा है इस पर आपको कोई मायने नहीं रखता है। लाइट कितना डिग्री से आ रहा है कोई मायने नहीं रखेगा, मायने रखेगा कि मिरर के बीच का एंगल क्या है। मतलब फॉर्मूला पर जाएंगे तब की बात करेंगे। थीटा का मतलब क्या है, मिरर के बीच का एंगल। ये बात जरूर दिमाग में रखिएगा। That means अगर हमें ये कहें कि देखिए यही सेम क्वेश्चन, यहाँ पर 60 के जगह पर हम 45 डिग्री रख दें और अभी 30 डिग्री यहाँ पर जिक्र किए थे, 30 डिग्री हम यहाँ रख दें, बोलेंगे नेट डिविएशन क्या है, तो आप 30 पर जाइएगा नहीं 45 पर। तो डायरेक्ट फॉर्मूला रखिएगा 45 दूनी 90, 360 में से 90 घटा दीजिएगा तो 360 में से 90 घटाओगे बच्चे तो 270 डिग्री आएगा, ठीक है। अब बाय प्रोसेस बना के देखिए, 30 से आया 30 से गया, इसका मतलब नॉर्मल से, ठीक है, फिर वही बच रहा है, कितना बच रहा होगा देखिए, 30 से आया 30 से गया तो यहाँ पर 60 बचा, बचेगा 60 और 45 जोड़िएगा 105, तो यानी यहाँ पर बन रहा है एंगल कितना 75 डिग्री। एक ट्रायंगल में 180 डिग्री पूरा होता है, तो 60 45 105 75 यहाँ, तो सरफेस के साथ 75, तो यहाँ कितना बना 15, ठीक है। अब 15 से जाएगा। अब देखिए आपका सिंगल सिंगल डिविएशन का फॉर्मूला से, तो 30 डिग्री के लिए डेल वन निकालिएगा तो आपका 120 डिग्री आएगा, तो कितना आया 270, यानी कि मेरा क्या है करेक्ट है। फिर से एक बार देख लीजिए, 30 डिग्री यहाँ भी आया था, यहाँ भी लाए हैं, बस चेंज है मिरर का एंगल। मिरर का एंगल यहाँ 60 था, यहाँ मैंने दिया है 45, तो यहाँ से फार्मूला से डायरेक्ट बनाइएगा तो डायरेक्ट आपका 270 आ जाएगा, डायरेक्ट 270 आएगा। अब बाय प्रोसेस बना के देखिए तो 30 से आया 30 से गया, ठीक है, 60 यहाँ आया, अब 75 डिग्री यहाँ बनेगा क्योंकि 60 45 105, तो यहाँ 75, तो 15 डिग्री से जाएगा, तो 15 दूनी के 30, जो डेल बराबर फार्मूला है 15 दूनी 30, तो यानी घटाइएगा 180 में से तो कितना आएगा ठीक है, डेढ़ सौ आ जाएगा। और उसके बाद तीस डिग्री के लिए डिविएशन निकालिएगा डेल्टा वन तो कितना आएगा एक सौ बीस, दोनों के जोड़िएगा तो दो सौ सत्तर। तो चाहे आप प्रोसेस से बनाओ चाहे आप डायरेक्ट फार्मूला से बनाओ, दो रिफ्लेक्शन के केस में आपका नेट डिविएशन जो है उतना ही आएगा। ठीक है, तो आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे हम लोग इमेज फॉर्मेशन को लेकर आएंगे और वेरियस टाइप्स के क्वेश्चन उसमें भी देखेंगे कि किस तरह से प्लेन मिरर इमेज बनाता है और मल्टीपल रिफ्लेक्शन के थ्रू कैसे बनाता है, नंबर ऑफ इमेजेस कैसे फाइंड करते हैं, इमेज का स्पीड क्या होगा जब ऑब्जेक्ट किसी स्पीड से मूव करेगा, जब मिरर किसी से स्पीड से मूव करेगा ऑब्जेक्ट भी मूव करेगा, तो तरह तरह के सिचुएशंस पे हम लोग देखेंगे कि किस तरह से उसका स्पीड चेंज करता है। तो आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। पढ़ाई करते रहिए, ऑल द बेस्ट।